चलिए जानते हैं डिगरी का की positive डिगरी से comparative डिगरी किस तरीके से पूछा जाता है और किस तरीके से इसको हम लोग बनाएंगे सल्ब करेंगे यह हमारा डिगरी का part 3 है तो चलिए शुड़ू करते हैं फॉस्ट अफॉल आप यह जानिए positive डिगरी को आप पहचानेंगे कैसे अगर question में आता है तो तो इसको पहचानने के लिए आप भ्यान रखिएगा कि question में अगर tall आता है और यह positive डिगरी है तो एक तो आप ऐसे positive डिगरी है और टॉलिस्ट शुपर लेती डिगरी है दूसरा बात कि positive डिगरी जब भी आता है तो उसके सुडू में और लास्ट में एज एज लगा हुआ आता है ठीक है तो एज एज लगा हुआ ही आएगा और जब आप उसको comparative डिगरी बनाओगे तो उसमें comparative के बाद हम अधिन यूज किया जाता है और चीज को आप कभी भूलोगे नहीं ठीक है अब आई जानते हैं कि positive डिगरी से comparative डिगरी बनाने का क्या नियम होता है तो अगर इसके structure की अगर हम बात करें कैसे बनाएंगे इसको तो structure होता है last subject last subject के बाद लगाना है auxiliary verb ठीक है और auxiliary verb यहाँ पे coast में हम डाल देते हैं auxiliary verb के coast में not समझा रहे हैं यह क्या है कैसे बनाना है कैसे solve करना इसको इसके बाद आपको लगाना है comparative degree cd और आपको पता है कि comparative degree अगर आएगा तो उसके बाद then जरूर आएगा ठीक है और then के बाद आपको use करना है a starting subject अब इस structure को कैसे follow up करना है इसके लिए मैं आपके सामने कुछ एक्जेम्पल आता हूँ एक्जेम्पल है जैसे he is as good as राम he is as good as राम अगर आपके exam में यह question आएगा तो यहां कोस्ट में लिखा हुआ आएगा into comparative इसका मतलब यह कि यह जो question है आपको इसको comparative degree में बनाना है ठीक है तो इसके लिए positive to comparative first of all आप देखो कि यह as as आया हुआ है और यह good आया हुआ है तो यह कौन सा degree है एज एज आ गया तो यह आपका positive degree हो गया ठीक है एक और बात कि एज एज के जगह पे so age का भी यूज किया जाता है और दोनों में कुछ खास अंतर नहीं होता है आप एज एज यह so age कुछ भी यूज कर सकते हो कुछ भी दिया हुआ हो सकता है positive degree के आगे पीछे ठीक है ऐसे माना जाता है कि गर not आये तो फिर so age लगाना बेठर होता है तो इसकी चर्चा हम लोग बाद में करेंगे अगले वीडियो में अब इसको बनाना कैसे है तो structure देखिए सबसे पहले है last subject तो last में subject क्या है हमारा राम है न तो आप लिख दो राम हम इसका comparative डिग्री बना रहे हैं लास्ट वाला subject हो गया राम इसके बाद एक्षूलियरी वर्द एक्षूलियरी क्या काम कर रहा है इज लिखा हुआ है तो इज का मतलब है इज आर एम तीनों में से कोई एक अब राम के साथ क्या लगेगा इज लगेगा आर लगेगा या फिर एम लगेगा तो इज लग गया राम इज इसके बाद कोस्ट में लिखा हुआ है not कोस्ट में मैंने इसको क्यों लिखा है इसका मतलब ये है कि not अग अगर इसमें पहले से नौट हो तो आप उसको हटा दो नहीं लगाना है लेकिन अगर इसमें नौट पहले से नहीं है तो आपको नौट लगाना पड़ेगा तो चुकि यहां नौट पहले से नहीं है इसलिए आप यहां पे नौट लगा दोगे रामीज नौट हो गया फिर कमपेरेटिव डिग्री तो गुड का कमपेरेटिव मैंने बताया था पार्ट टू में कि गुड का कमपेरेटिव होता है बेचेड हो गया बेचेड इसके बाद दैन दैन हो गया और स्टार्टिंग सब्जेक्ट तो इस स्टार्टिंग सब्जेक क्या है ही है तो ही का ही ही जाएगा ध्यान रखिएगा यह भ्वाइस नहीं है कि ही का आप ही म्यूज करोगे ठीक है तो यह हो गया आपका कम्प्लीट बन गया चलिए अगला एक्जेम्पल देखते हैं अगला एक्जेम्पल है I am as tall as you एक ची इस डिग्री में आप ध्यान रखना कि डिग्री में कभी भी अर्थ चेंज नहीं होता है यहां पर अर्थ क्या होगा I am as tall as you का मतलब होता है कि मैं उतना लंबा हूं जितना की तुम ठीक है तो हम इसका जब बनाएंगे कंपेरेटिव डिग्री तो यू आ जाएगा इस आप एकजूलियरी भर्वागिया आँ यू आड नॉट अगर हो तो हटा देना है और नहीं हो तो लगा देना है तो यहां नॉट तो नहीं है ना इसलिए नॉट लगाना पड़ेगा नॉट और यह टॉल का कंपेरेटिव डिग्री आपको पता है टॉल का कंपेरेटिव हो तो टॉलर और दैन लगाना पड़ेगा आपको और फिर स्टार्टिंग सब्जेक्ट जो है तो आई का स्टार्टिंग सब्जेक्ट मिस आई इस तो इधर आजाएगा हो गया यह भुवाइस नहीं है कि आप आई का मी करोगे यह चीज ध्यार देखना ओके एक दो और एक्जे परेंपल है आपका माई ब्रदर इस माई ब्रदर माई ब्रदर इस एज एस स्ट्रोंग एज अ लायन मेरा भाई जो है वो उतना स्ट्रोंग है उतना मजबूत है जितना की एक लायन तो आप इधर से यह लायन लेके आओगे और लायन एक्जूलियर इवर्व इज लग गया और यहां पर नॉट नहीं है तो लगाना पड़ेगा नॉट कंपरेटिव डिगरी तो स्ट्रोंग का कंपरेटिव होता है स्ट्रोंगर अच्छा कंपरेटिव का मैंने जो वर्ड लिस्ट है वह फेस्बूक वाला जो पेज है लर्न एबरिटिम उस पर मैंने आज अप्लूड कर दिया है ठीक है तो आप वहां से इसका वर्ड लिष्ट देख सकते हैं तो लायन इस नौट एस ट्रॉंगर दैन starting subject क्या है my brother है तो यहां आ जाएगा my brother यहां कर रहे हैं कि एक लायन जो है यह मेरे भाई से ज्यादा मजबूत नहीं है इसके बाद हम जो है कुछ और एक्जेम्पल देखते हैं यहां पे नीचे एक एक्जेम्पल दिया हुआ है एक्जेम्पल है कि दे वर्क ये थोड़ा टॉफ लगेगा आपको लेकिन टॉफ ये है नहीं दे वर्क एज मच एज एज मच एज आई डू अब यहां करना क्या आपको लास्ट सब्जेक्ट आई है तो आई लेके आना है एक्जूलियरी वर्क अच्छा दियान करो कि दे वर्क ये तो टेंस चला गया ना दे वर्क प्रेजेंट इंडेपनी टेंस तो प्रेजेंट इंडेपनी टेंस में होगा क्या हमने तो नियम पर आए कि नौट ना हो तो लगा देना है तो नौट यहां पर तो है नहीं तो नौट तो हमको लगाना पड़ेगा लेकिन प्रेजेंट इंडेपनीट में होता क्या है कि नौट आएगा तो उसके साथ डू तो मच का कमपेरेटिव डिगरी आप देख सकते हैं मेरे पार्ट टू में मोड होता है मच का कमपेरेटिव मोड और दैन लगाना है और यह स्टार्टिंग सब्जेक्ट दे जब यहां आएगा तो एक बात आप ध्यान लेकरना कि डू हटता नहीं है डू का डू आपको ठीक है इसके बाद एक दो और एक्सेम्पल हम लोग देख लेते हैं आगे एक एक्सेम्पल यहां पर दिया गया है कि सी ड़स नॉट सी ड़स नॉट नॉट सी ड़स नॉट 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 यू सी ड़स नॉट नॉट यू एज गुड एज आई डू तो आई स्टार्टिंग लाश सब्जेक्ट इधर आएगा स्टार्टिंग सब्जेक्ट बन गया आई इसके बाद एक्सूलियरी भर्द और नॉट की जहां तक बात है तो ध्यान दीजिए नॉट अगर हो तो क्या करन प्रबरेंगा सुल्ब योगल कượngा और पूर्च नॉट यहाँ के साथ है जाएगा सब्सक्राइब की तो यहाँ सब्सक्राइब हो सब्सक्राइब जाएगा एज गुड एज का कमपेरेटिव आप जब बनाओगे तो क्या हो जाएगा बेटर दैन और फिर यह सी इधर जाएगा लास्ट स्टार्टिंग सब्जिक जाएगा तो यहां सी के साथ क्या आई के साथ दो जाएगा ठीक है तो ज्यादा टॉफ नहीं है वेड़ी वेड़ी इजी होता है यह सब चीज ठीक है और आसा करता हूं कि आप लोग यह सब बनाई लोगे एक एक जैपल और ले लेते हैं तो ही कि डज नौट रं ऐज फास्ट एज आई ऐज फास्ट एज आई यह बन जायगा आप से ऑई धर आएगा तो आई हो गया आपको पता है नौट हो तो हटाना पड़ता है लेकिन टेंस के हिसाब से यह यहां से दज भी गया और आई के साथ क्या हो गया रन हो गया आई रन हो गया ऐस फास्ट ऐस है तो यह comparative चेंज होगा तो आई रन इसके बाद comparative में क्या हो जाएगा यह faster than faster than हो गया और इधर से ही चला जाएगा तो faster than he एक और बात कि अगर यहां आई ना होके कहीं यहां c होता तो तो c होता तो अगर यहां पे भी c आता सिजा सा बात है लेकिन यहां run नहीं होता यहां runs हो जाता क्योंकि c के साथ वर्व 5 लगता है वर्व 1 नहीं लगता है तो यह सब सिंपल सी बाते हैं आप लोग देख सकते हो आसा करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा इसके बाद मैं जल्द ही positive to comparative के बाद comparative to positive लाने की कोशिस करूँगा Thank you for watching this video